आप सभी को मेरा नमस्कार। मेरे YouTube channel CK Hindi Sagar में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप देख रहे हैं, यह आपका नया अध्याय और अगला अध्याय है, इस जिसका शीर्षक है वह देश कौन सा है। इसके रचनाकार कवि राम नरेश त्रिपाठी जी हैं। ये बहुत ज़बरदस्त तरीके से इन्होंने इस काव्य की रचना किए हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं विद्यार्थीगण, आप इसे आप लोग पढ़ेंगे और आनंद की अनुभूति करेंगे। तो प्रारंभ किया जा रहा है। मन मोहनी प्रकृति की जो गोद में बसा है, मन मोहनी प्रकृति की जो गोद में बसा है, सुख स्वर्ग सा जहाँ है वह देश कौन सा है। सुख स्वर्ग सा जहाँ है वह देश कौन सा है। जिसके चरण निरंतर रत्नेश धो रहा है, जिसका मुकुट हिमालय वह देश कौन सा है। जिसका मुकुट हिमालय वह देश कौन सा है। विद्यार्थीगण, आप लोग भावार्थ को समझेंगे। प्रारंभ किया जा रहा है व्याख्या। जिसके गोद में, जिसके गोद में, देखिए जो गोद में यानी जिसके गोद में आकर्षक स्वभाव बसा है। तो देखिए यहाँ से मनमोहनी प्रकृति की, इसका अर्थ होता है आकर्षक स्वभाव। मनमोहनी का मतलब आकर्षक, प्रकृति मतलब स्वभाव, तो आकर्षक स्वभाव बसा है, बसा है जो गोद में, जिसके गोद में। तो प्रारंभ कैसे करेंगे? जिसके गोद में आकर्षक स्वभाव बसा है। ये आपका एक पंक्ति का व्याख्या होता है। तो देख लेंगे फिर से, आपका पहला पंक्ति आपको अवश्य आना चाहिए। जो गोद में, तो कहने का मतलब जिसके गोद में, यानी भारत माता के गोद में, जिसके गोद में आकर्षक स्वभाव, मनमोहनी प्रकृति यानी आकर्षक स्वभाव बसा है, तो बसा है। तो व्याख्या के अनुसार कैसे होगा? जिसके गोद में आकर्षक स्वभाव बसा है। अब अगले पंक्ति में देखेंगे, सुख स्वर्ग सा जहाँ है वह देश कौन सा है। जहाँ का सुख, जहाँ का सुख स्वर्ग सा स्वर्ग के समान है, वह देश वह देश कौन सा है? देखेंगे, अर्थ देखेंगे सभी लोग। सुख सुख जहाँ है यानी जहाँ का, जहाँ का सुख स्वर्ग सा यानी स्वर्ग के समान है। कहने मतलब जहाँ का सुख स्वर्ग के समान है, वह देश कौन सा है? विद्यार्थीगण, आप लोग बात को समझ पा रहे हैं। जहाँ का सुख स्वर्ग, देखिए यहाँ से, जहाँ का सुख, ठीक है, जहाँ का सुख स्वर्ग के समान है, वह देश कौन सा है? अब अगले पंक्ति में चलेंगे। जिसके चरण निरंतर रत्नेश धो रहा है, जिसके चरणों को लगातार समुद्र धो रहा है। जिसके चरण निरंतर, निरंतर का अर्थ होता है लगातार, रत्नेश का अर्थ होता है समुद्र, धो रहा है, धो रहा है, ठीक है। जिसके चरण यानी भारत माता के चरण को, ठीक है, निरंतर लगातार, तो जिसके चरण को यहाँ लगा देंगे को, चरण के बाद लगा देंगे को, जिसके चरण को निरंतर यानी लगातार रत्नेश धो रहा है यानी समुद्र धो रहा है। तो व्याख्या कैसे बनेगा? जिसके चरण को, को लगाएंगे, ध्यान रखिएगा सभी लोग, जिसके चरण को लगातार समुद्र धो रहा है। बात समझ गए? जिसका मुकुट हिमालय वह देश कौन सा है? जिसका मुकुट हिमालय है, जिसका मुकुट यानी भारत माता का मुकुट, जिसका मुकुट हिमालय है वह देश कौन सा है? अब आप लोग देख लेंगे चार पंक्ति। मनमोहनी प्रकृति की जो गोद में बसा है, सुख स्वर्ग सा जहाँ है वह देश कौन सा है? जिसके चरण निरंतर रत्नेश धो रहा है, जिसके चरण निरंतर रत्नेश धो रहा है, जिसका मुकुट हिमालय वह देश कौन सा है? कहने का अर्थ क्या है कि जिसके गोद में आकर स्वभाव बसा है, जहाँ का सुख स्वर्ग के समान है, वह देश, वह देश कौन सा है? जिसके चरण को लगातार समुद्र धो रहा है, जिसका मुकुट हिमालय है, वह देश कौन सा है? समझ रहे हो सभी लोग? जिसका चरण लगातार समुद्र धो रहा है, जिसका मुकुट हिमालय है, वह देश कौन सा है? चलते हैं आगे की ओर।
नदियाँ जहाँ सुधा की धारा बह रही है, सींचा हुआ सलोना वह देश कौन सा है, जिसके बड़े रसीले फल कंद नाज मेवे, सब आंगन सजे हैं वह देश कौन सा है। कहने का अर्थ क्या है कि देखेंगे पहले पंक्ति का, इसमें से जहाँ पवित्र नदियाँ की धारा बह रही हैं, बात को समझेंगे। जहाँ से प्रारंभ करेंगे, सुधा यानी पवित्र, ठीक है। <clears throat> देखेंगे जहाँ पवित्र नदियाँ की धारा बह रही हैं, ठीक है, जहाँ पवित्र नदियाँ की धारा बह रही हैं। <clears throat> आगे देखेंगे, <clears throat> जो सुंदर <clears throat> जो सुंदरता से भरा हुआ है, जो सुंदरता से भरा हुआ है वह देश कौन सा है। देखेंगे सलोना सुंदरता लगा देंगे, जो जो सुंदरता से, सींचा हुआ यानी भरा हुआ है, तो कहने मतलब जो सुंदरता से भरा हुआ है वह देश कौन सा है। ठीक है, आगे देखते हैं। जिसके बड़े रसीले फल कंद नाज मेवे, जिसके फल कंद नाज मेवे बड़े रसीले होते हैं, जिसके फल कंद नाज मेवे बड़े रसीले होते हैं, ये सब जिसके आंगन में सजे हैं वह देश कौन सा है। ये सब जिसके आंगन में सजे हैं वह देश कौन सा है। देखिए सब आंगन सजे हैं, कहने मतलब ये सब जिसके आंगन में सजे हैं का फल कंद नाज मेवे। सब के पहले क्या लगाएंगे? ए, ए सब। आंगन के पहले क्या लगाएंगे? जिसके, ए फल जिसके आंगन। फिर सजे के पहले क्या लगाएंगे? में, में सजे हैं। ये सब, ये सब जिसके आंगन में सजे हैं वह देश कौन सा है। सभी लोग बात को समझ पाए? तो चार पंक्ति को फिर से देखेंगे व्याख्या। नदिया जहाँ सुधा की धारा बह रही है, सींचा हुआ सलोना वह देश कौन सा है, जिसके बड़े रसीले फल कंद नाज मेवे, सब आंगन सजे हैं वह देश कौन सा है। कहने का अर्थ क्या है? जहाँ की पवित्र नदियाँ, जहाँ, यहाँ की नहीं लगाएंगे, बस जहाँ बोलना था, ठीक है। जहाँ पवित्र नदियाँ की धारा बह रही हैं, जो सुंदरता से भरा हुआ है वह देश कौन सा है।
जिसके जिसके फल कंद नाज मेवे बड़े रसीले होते हैं, ये सब जिसके आंगन में सजे हैं, वह देश कौन सा है। अगले पैराग्राफ चल रहे हैं, देखते हैं यहाँ से। जिसके सुगंध वाले सुंदर प्रसून प्यारे, जिसके सुन जिसके सुगंध वाले सुंदर प्रसून प्यारे, दिन रात हंस रहे हैं, वह देश कौन सा है। मैदान गिरी वनों में हरियालियाँ लहकती, आनंदमय जहाँ है वह देश कौन सा है। आनंदमय जहाँ है वह देश कौन सा है। देखेंगे अर्थ। जिसके सुगंध वाले सुंदर प्रसून प्यारे, जिसके सुंदर फूल प्यारे और सुगंध वाले हैं। किसके? भारत माता के। देखिए, जिसके जिसके सुंदर प्रसून यानी सुंदर फूल, ठीक है, तो जिसके सुंदर फूल प्यारे सुगंध वाले, तो प्यारे और सुगंध वाले लगा देंगे हैं, ठीक है। बात को समझ लेते हैं फिर से। जिसके सुंदर फूल प्यारे और सुगंध वाले हैं, ठीक है, बात को समझ लेंगे अच्छे से। पहली पंक्ति आपको आना ही चाहिए। जिसके सुंदर फूल प्यारे और सुगंध वाले हैं। आगे देखेंगे, दिन रात हंस रहे हैं वह देश कौन सा है। जहाँ पर लोग, इतना जोड़ेंगे, जहाँ पर लोग दिन रात हंसा करते हैं, जहाँ पर लोग, इतना जोड़ें भाई, जहाँ पर लोग, जहाँ पर लोग दिन रात हंसा करते हैं वह देश कौन सा है। मैदान गिरी वनों में हरियालियाँ लहकती, आनंदमय जहाँ है वह देश कौन सा है। जहाँ पर मैदानों, पर्वतों, वनों में हरियालियाँ लहराती हैं। बात को समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे जोड़ेंगे जहाँ पर, ठीक है, मैदान मतलब क्षेत्र मतलब खेत, ठीक है, गिरी मतलब पर्वत, बोलेंगे पर्वतों क्योंकि पर्वत एक नहीं है अनेक हैं, वनों, वनों यानी जंगलों में, हरियालियाँ, हरियालियाँ, हरियालियाँ लहकती हैं यानी लहराती हैं। जहाँ पर मैदानों, ठीक है, कहाँ पर? भारत में, जहाँ पर मैदानों, पर्वतों और वनों में हरियालियाँ लहराती हैं। बात को समझ लेंगे अच्छे से। जहाँ पर मैदानों, जहाँ पर मैदानों, पर्वतों और वनों में हरियालियाँ लहराती हैं।
आनंदमय जहाँ है, और जहाँ पर केवल आनंद ही आनंद है, आनंदमय जहाँ है, इसका अर्थ क्या हो जाएगा? और जहाँ पर, और जहाँ पर केवल आनंद ही आनंद है, वह देश कौन सा है? ठीक है, आनंदमय जहाँ है, इसका अर्थ हमने निर्माण किया है जहाँ पर केवल आनंद ही आनंद है, क्योंकि आनंदमय मतलब आनंद ही आनंद, इसका भाव यही होता है। ठीक है, तो वो देख लेंगे चार पंक्ति। जिसके सुगंध वाले सुंदर प्रसून प्यारे, दिन रात हंस रहे हैं वह देश कौन सा है। दिन रात हंस रहे हैं वह देश कौन सा है। मैदान गिरिवनों में हरियालियाँ लहकती, आनंदमय जहाँ है वह देश कौन सा है। कहने का अर्थ क्या है? जिसके सुंदर फूल प्यारे और सुगंध वाले हैं, जहाँ पर लोग दिन रात हंसा करते हैं, वह देश कौन सा है। जहाँ पर मैदानों, पर्वतों और वनों में हरियालियाँ लहराती हैं और जहाँ पर आनंद ही आनंद है, वह देश कौन सा है। विद्यार्थीगण, आप लोग तीन पैराग्राफ पढ़े हैं, तो विद्यार्थीगण आप इस पद्य को, इस कविता को आप लोग अपने कॉपी पे लिखिए और अपने गुरुजन श्री को दिखाइए कि देखिए हमने व्याख्या लिखा है गुरुवर, यह व्याख्या कैसा है। विद्यार्थीगण देखिए, आपका part-1 आप लोग आज पढ़े हैं, आप लोग अध्याय 5 का part-1 आप लोग पढ़े हैं, पार्ट 1 आप लोग पढ़े हैं, पार्ट 1, ठीक है, अध्याय 5 का पार्ट 1 आप लोग पढ़े हैं और जल्द ही आप लोगों को part-2 मिलेगा, जिसका शीर्षक वह देश कौन सा है, जिसके रचनाकार कवि रामनरेश त्रिपाठी जी हैं। वह देश कौन सा है। तो विद्यार्थीगण, आप लोगों ने इसके विधिवत, इसी विधि पूर्वक पढ़ा, समझा और आप लोगों ने इसे, इस अध्याय से आनंद की अनुभूति जो किया उसे अपने जेहन में समर्पित करे। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।